नमस्कार, मैं हूँ प्रवीण और आप देख रहे हैं NewsClick का डेली राउंडअप शो। आइए नजर डालते हैं आज की मुख्य सुर्खियों पर। सुप्रीम कोर्ट का केंद्र को निर्देश, दिल्ली को मिले 700 एमटी ऑक्सीजन, कल तक बताएँ योजना। ममता ने तीसरी बार पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री के तौर पर शपथ ली। कोरोना अपडेट, देश में पिछले 24 घंटों में तीन लाख बयासी हजार तीन सौ पंद्रह नए मामले, एक दिन में रिकॉर्ड 3,780 मरीजों की मौत। देश बनाम मरघट पर न्यू पीएम हाउस और संसद पर काम जारी। कार्ल मार्क्स जयंती, हम आकांक्षा, आक्रोश, आवेग और अभिमान से जिएंगे। देश में कोरोना वायरस की दूसरी लहर ने कोहराम मचा रखा है। लगातार बढ़ते कोरोना मरीजों के चलते राजधानी दिल्ली समेत देश में ऑक्सीजन के लिए हाहाकार मचा है। देश की राजधानी दिल्ली में जारी ऑक्सीजन संकट का मामला अब सुप्रीम कोर्ट तक पहुँच गया है। केंद्र सरकार ने बुधवार को ऑक्सीजन संकट को दिल्ली हाई कोर्ट के फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी, जिस पर शीर्ष अदालत ने सुनवाई की। सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र को निर्देश दिया है कि दिल्ली को हर हाल में 700 मैट्रिक टन ऑक्सीजन उपलब्ध कराई जाए और इस बारे में योजना कल यानी गुरुवार को होने वाले सुनवाई से पहले बताएँ। हालाँकि इसके साथ ही सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र के खिलाफ जारी अवमानना नोटिस कर जारी रोक लगा दी। दिल्ली में कोविड 19 से पीड़ित नागरिकों को ऑक्सीजन के लिए गुरुद्वारों में ले जाया जा रहा है। वे सांस लेने के लिए हांफ रहे हैं, मौत से जूझ रहे हैं। इनमें से कई भाग्यशाली नहीं हैं। उनके शरीर शमशान घाटों पर लम, लाइन में लंबे समय तक रखे जाते हैं, जहाँ शव नॉन स्टॉप जलाए जा रहे हैं। आपकी स्क्रीन पर चल रही यह फोटो स्टोरी शहर में चल रहे कहर से दिल टूटने का दस्तावेज है। नागरिक वहाँ भी सांस के लिए जूझ रहे हैं, जहाँ राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, कैबिनेट मंत्रियों, शीर्ष नौकरशाहों और न्यायिक अधिकारियों का घर है। जो सत्ता में है उनमें से कई इन छवियों को नहीं देखना चाहते, क्योंकि वे अपनी सार्वजनिक छवि के लिए डरते हैं। लोग ऑक्सीजन की एक एक सांस चिकित्सा देखभाल चाहते हैं। राज्य विधानसभा चुनाव में प्रचंड जीत के बाद तृणमूल कांग्रेस सुप्रीमो ममता बनर्जी ने लगातार तीसरी बार पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री के तौर पर बुधवार को शपथ ली। राज्यपाल जगदीप धनखड़ ने कोविड 19 के बढ़ते प्रकोप के बीच राजभवन में आयोजित साधारण समारोह में उन्हें पद और गोपनीयता की शपथ दिलाई। बनर्जी बनर्जी ने बांग्ला में शपथ ली। पार्थ चटर्जी और सुब्रत मुखर्जी जैसे टीएमसी नेताओं के अलावा टीएमसी की जीत में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाले चुनाव रणनीतिकार प्रशांत किशोर और बनर्जी के भतीजे अभिषेक बनर्जी इस समारोह में मौजूद थे।
बनर्जी ने कहा कि पद संभालने के बाद उनकी पहली प्राथमिकता कोविड 19 स्थिति से निपटना होगा। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज बुधवार यानी 5 मई को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में पिछले 24 घंटों में कोरोना के तीन लाख बयासी हजार तीन सौ पंद्रह नए मामले दर्ज किए गए हैं। इसके अलावा कोरोना से 24 घंटों में अब तक की रिकॉर्ड 3,780 मरीजों की मौत हो चुकी है। इससे पहले एक दिन में सबसे ज्यादा यानी तीन हजार छह सौ नवासी मरीजों की मौत 2 मई को हुई थी। साथ ही इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित तीन लाख अड़तीस हजार चार सौ उनतालीस मरीजों को ठीक किया गया है और एक्टिव मामलों में चालीस हजार छियानवे मामलों की बढ़ोतरी हुई है। देश में कोरोना के मामलों की संख्या बढ़कर दो करोड़ छह लाख पैंसठ हजार एक सौ चौरासी हो गई है, जिनमें से अब तक दो लाख छब्बीस हजार एक सौ अट्ठासी लोग अपनी जान गंवा चुके हैं। देश में कोरोना से पीड़ित बयासी दशमलव शून्य तीन फीसदी यानी एक करोड़ उनहत्तर लाख इक्यावन हजार सात सौ इकतीस मरीजों को ठीक किया जा चुका है और एक्टिव मामलों की संख्या बढ़कर चौंतीस लाख सतासी हजार दो सौ उनतीस हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताजा जानकारी के अनुसार देश में कोरोना वैक्सीन की सोलह करोड़ चार लाख चौरानवे हजार एक सौ अट्ठासी डोज दी जा चुकी है, जिनमें से चौदह लाख चौरासी हजार नौ सौ नवासी वैक्सीन की डोज पिछले 24 घंटों में दी गई है। khij khabar में वरिष्ठ पत्रकार bhasha singh ने मोदी सरकार से पूछा है कि आखिर क्यों नई संसद और अपने नए घर पर बीस हजार करोड़ से अधिक खर्च कर रहे हैं, जबकि देश में ऑक्सीजन और दवा की कमी से लोग मर रहे हैं। आइए देखते हैं यह रिपोर्ट।
लाशें हैं तो क्या हुआ, लाशों को जलने की जगह नहीं मिल रही तो क्या हुआ? प्रधानमंत्री को तो अपना नया घर चाहिए, प्रधानमंत्री को चाहिए नई संसद। इसके लिए बीस हजार करोड़ से अधिक की राशि वह खर्च करने को तैयार हैं। जिस समय देश इतने गंभीर संकट से गुजर रहा है, जिस समय लोगों को दवाएँ नहीं मिल रही, इंजेक्शन नहीं मिल रहे, वैक्सीन नहीं मिल रही, उस समय मोदी सरकार क्या करती है कि जो central vista परियोजना है, यानी वह परियोजना जिसके तहत नई संसद बननी है, प्रधानमंत्री का नया घर बनना है, बाकी और लोगों के लिए घरों का निर्माण होना है, उसको एनवायरमेंट क्लियरेंस देती है, उसे एसेंशियल, अ, सर्विसेज में डाला जाता है ताकि प्रधानमंत्री का घर और नई संसद बनने में कोई रुकावट ना आए। अस्पताल बन रहा है नहीं बन रहा है ये कोई खबर नहीं है, लेकिन खबर यह है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का नया घर अगले साल दिसंबर तक तैयार हो जाएगा और इसके लिए सारी मशीनरी बिल्कुल 24 घंटे काम कर रही है। यह हो रहा है हमारे प्यारे भारत देश में, जिस पे चर्चा न्यूनतम है। आपको यहां यह भी बता दें कि जितने पैसे में यह central vista बन रहा है, वही पैसा अगर भारत सरकार वैक्सीन पर लगाती उतनी ही राशि में देश के हर नागरिक का वैक्सीनेशन किया जा सकता था, किया जा सकता है। जरूरी है यह मांग उठाई जाए।
आज महान दार्शनिक, अर्थशास्त्री, इतिहासकार, राजनीतिक सिद्धांतकार और वैज्ञानिक समाजवाद के प्रणेता कार्ल मार्क्स की जयंती है। उनका जन्म 5 मई 1818 को ट्रायर यानी जर्मनी में हुआ था। उनकी मृत्यु 14 मार्च सन अठारह सौ तिरासी को लंदन, ब्रिटेन में हुई। जाते जाते सुनने हैं उनकी यह कविता जिसका नाम है कोई काम है। जिस नौजवान को कविताएं लिखने और बहसों में शामिल रहना था, वो आज सड़कों पर लोगों से एक सवाल पूछता फिर रहा है, महाशय आपके पास क्या मेरे लिए कोई काम है? वो नवयुवती जिसके हक में जिंदगी की सारी खुशियां होनी चाहिए थी, इतनी सहमी सहमी वह इतनी नाराज क्यों है? आज के डेली राउंडअप में बस इतना ही। NewsClick के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही देश और दुनिया के अन्य खबरों के लिए हमारी हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी जरूर देखें। फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर हमें फॉलो करें। NewsClick देखने के लिए शुक्रिया।